Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, SA1 के लिए हम सभी तैयारी कर रहे हैं और आप कंफ्यूजन होगा कि आपको न्यू रीडर का, न्यू TELUGU रीडर का सिलेबस किस तरह होगा और न्यू रीडर का क्वेश्चन पेपर किस तरह आएगा। इस तरह का एक कंफ्यूजन आपके मन में होगा। तो आपका कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और आपको सारे TELUGU के इंपॉर्टेंट जितने भी है क्वेश्चन पेपर्स भी अपलोड करूंगा और लेसन वाइज ग्रामर भी अपलोड करूंगा और आंसर्स इंपॉर्टेंट भी अपलोड करूंगा ताकि आप SA1 में इजी लिख सके। सिर्फ SA1 ही नहीं बल्कि वही आंसर्स एनुअल में भी आपको आएंगे। सिर्फ एक ही क्लासेस नहीं, सारे क्लासेस के मैं अपलोड करूंगा। चलिए अब देखते हैं न्यू सिलेबस का पेपर इस तरह का पैटर्न होगा। आप सभी से निवेदन है, अगर आप पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि एजुकेशन से रिलेटेड हर वीडियो तुरंत आप तक मिलता रहे। ये भी देखिए, मॉडल पब्लिक एग्जामिनेशन पेपर इस तरह एक पेपर दिया गया है। इस तरह का पेपर आएगा सेकंड लैंग्वेज। तो ये एनुअल के लिए पूरे बुक का सिलेबस है, लेकिन पेपर इसी पैटर्न का होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट ए दे, दे दिया जाएगा। यहाँ पर आपको दिया गया एक पैराग्राफ, ఎన్నో విచ్చుకథలు మన దేశంలో ప్రచారంలో ఉన్న వాటిని పిల్లలు ఉపకరించే వాటిని మాత్రమే కూర్చోవడం. ये एक आपको रीडर से दे सकता है पैराग्राफ, या आपको नॉन डिटेल, नॉन डिटेल से दे सकता है ये पैराग्राफ। अच्छी तरह ये पैराग्राफ के मिलेंगे 5 मार्क्स आपको मिलेंगे। यहीं पर आपको पैराग्राफ देगा। अब दो ऑप्शंस यहां पर आपको मिलेंगे, पैराग्राफ देकर क्वेश्चन दे के आंसर्स लिखो कहने के लिए कहेगा, लिखने के लिए कहेगा, या पैराग्राफ देकर यहां पर क्वेश्चंस बनाने के लिए कहा है। दो ऑप्शंस आपके हो सकते हैं, दोनों भी आपको याद कर लेना है। और मैं ये इंपॉर्टेंट पैराग्राफ भी आपके लिए अपलोड करूंगा। अभी मैं सिर्फ क्वेश्चन पेपर का पैटर्न आपके लिए अपलोड कर रहा हूं। क्वेश्चन पेपर है 80 मार्क्स का, 60 मार्क्स का सब्जेक्टिव है और 20 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव है। आपको टाइम दिया जाएगा 3 आवर्स 15 मिनट्स, जिसके अंदर 2 आवर्स 45 मिनट्स आपको पेपर सॉल्व करने के लिए है, आधा घंटा आपको पढ़ने के लिए दिया गया है। उसी तरह सेकंड पैराग्राफ ये 10 मार्क्स का रहेगा, ये रहेगा जनरल टॉपिक्स रहेगा, अननोन पैराग्राफ रहेगा, कहीं से भी उठा के आपको कोई भी एक पैराग्राफ देगा। अब इसके अंदर भी दो आपको चॉइस दिए हो सकते हैं। यहां पर क्वेश्चंस देकर आंसर्स लिखने के लिए कहा जाएगा या आपको क्वेश्चंस बनाने के लिए कहा जाएगा एक पैराग्राफ पढ़ने के लिए। ये थोड़ा दिक्कत हो सकती है आपको क्योंकि जनरल टॉपिक्स कोई भी उठाकर दे देगा, तो मैं आपके लिए अपलोड करूंगा, बेफिक्र रहिए। यहां पर अब इसको याद रखने की ट्रिक भी मैं बतलाऊंगा। देखिए, पैराग्राफ देकर इस तरह नंबर्स देगा तो क्वेश्चंस बनाना है, पैराग्राफ देकर इस तरह क्वेश्चंस देगा तो आपको आंसर्स लिखना है। ये दो अच्छी तरह आपको याद रखना है। ये दोनों हो गए 15 मार्क्स के, ये 10 मार्क्स का, ये 5 मार्क्स का। अब यहां पर देखिए ये वाला एक यहाँ पे क्या दे रखा है, एक पोएम का भावम लिखो, कोई भी दोनों में से। यहाँ पे दो ऑप्शंस हो सकते हैं, एक भावम आ सकता है या एक पोएम भाव भावम लिखकर एक पोएम को कंप्लीट स्टैंजा करने के लिए दे सकता है, या एक पोएम स्क्रम्बल उल्टी पुल्टी पोएम देकर आपको कंप्लीट करने के लिए दे सकता है। ये भी फाइव मार्क्स का होगा। इस तरीके का पेपर आपको आएगा, तीन सेक्शंस हो गए। यहाँ पर क्या क्या देगा आपको, एक तो भावम लिखने के लिए कहा जाएगा, या आपको पोएम कंप्लीट करने के लिए कहा जाएगा, या स्क्रम्बल देगा आपको, उल्टा पुल्टा पोएम रहेगी उसको सही करने के लिए दिया जाएगा। यहाँ पर फोर फोर जा फोर आंसर्स आपको लिखना होगा। ये शॉर्ट आंसर्स है, ये रीडर में से रहेंगे आपको, रीडर में से। यहाँ पे देखिए कलसी तिनडमलो, ये अभी आप लोग पढ़े हैं, चलदुलारेगिन चुटो का फर्स्ट लेसन का है। ये वीडर दिया चिक्कू प्रश्नलो, ये भी आपको सामितुल का जो फर्स्ट लेसन सेकंड लेसन है उसका है। ये दो आप याद कर लीजिए, दो इंपॉर्टेंट है, ये दो हम लोगों को अभी SA-1 में नहीं है, लेकिन इस तरह के और दो क्वेश्चन यहाँ पे दिए जाएंगे। एक पड़ुपु कथलु का है, एक चलदुलारागिन चोटा का, इस तरह और दो दिए जाएंगे। तो ये दोनों चारों के चारों लिखना है, आपके पास कोई चॉइस या ऑप्शन यहाँ पर नहीं है। अब यहाँ पर देखिए फोर दिए जाएंगे, आपको दो यहाँ पर लिखना है। ये आपको नॉन डिटेल से भी हो सकता है, कभी-कभी कभी-कभी आपको रीडर से भी हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हस्तकला के बारे में दिया, ये आपको अभी याद करना नहीं है। यहाँ पे चार में से दो, माने ये या ये एक लिखना होगा। यहाँ से ए या, या दोनों में से लेदा आर दे दिया है, तो मतलब ये या ये लिख सकते हैं, दोनों में से एक, ये दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हैं। ये ये शतक पद्यालु के बारे में दिया है, तो ये मैं इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा। अभी तो सिर्फ मैं पेपर का पैटर्न आपको बता रहा हूँ। अब ये देखिए यहाँ पर क्या दिया है, ये नॉन डिटेल से दिया गया है यहाँ पर, तो कभी रीडर से भी दे सकता है। बकासुर बिंदु के बारे में दिया गया है, तो मतलब क्या है, यहाँ से हम लोग ये समझ सकते हैं कि रीडर से भी हो सकता है, नॉन रीडर से भी हो सकता है, दोनों के अंदर हम प्रिपेयर होना चाहिए। ये दोनों मिलाकर आपको मिलेंगे थर्टी टू मार्क्स, मतलब रीडर में से जो याद करना है ये थर्टी टू मार्क्स का आपको याद करना है। अब उसके बाद यहाँ पर तीन दिए जाएंगे, तीनों में से एक लिखना है, उसके एट मार्क्स होंगे। तो आप तीनों चीजें इसके अंदर क्या याद करना है, एक पोस्टर याद करना पड़ेगा आपको, और उसी तरह एक लेटर याद करना पड़ेगा आपको, पोस्टर, लेटर और इनविटेशन, ये आपको याद करना है। तीनों याद करेंगे तो एक आपको कंपलसरी लिखेगा। कभी-कभी आपको दिया जाएगा कि क्वेश्चंस बनाने के लिए किसी इंपॉर्टेंट पर्सन को बुला रहे हैं तो उसके बारे में किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, या इंटरव्यू इस तरह भी दिया जाएगा। लेकिन ये तीन अगर याद कर लेंगे तो आपको कंपलसरी आपको आ जाएगा। तो ये आपको एट मार्क्स दे सकता है। ये आपका सब्जेक्टिव होगा। अब ऑब्जेक्टिव क्या होगा, ये ऑब्जेक्टिव होगा ट्वेंटी मार्क्स का ऑब्जेक्टिव, जिसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा थर्टी मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। ऑब्जेक्टिव में फर्स्ट दो आ जाएंगे, यहाँ पर ओन सेंटेंसेस रहेंगे, हमेशा यही रहेंगे, दो ओन सेंटेंसेस रहेंगे। कौन से होंगे मैं इंपॉर्टेंट आपके लिए अपलोड करूंगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए, इसको अच्छी तरह समझना है क्योंकि ट्वेंटी मार्क्स आपको यहीं पर आसानी से मिल जाएंगे। ये ऐसे तो ऐसे वाले आपको छोड़ना नहीं है क्योंकि आंसर से कभी याद होते हैं कभी नहीं, लेकिन जनरल टॉपिक्स देखिए यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पर दिया है मीनिंग्स, मीनिंग लिखना। मैं मीनिंग्स आपके लिए इंपॉर्टेंट अपलोड करूंगा। जैसा निंगीलो नक्षत्रालो मिला मिला मेरुस्ताई, आसमान में तारे जगमगाते हैं। ये निंगी, निंगी का मतलब होता है आसमान, आकाशम, इस तरह देगा। तो उसी तरह यहाँ पर भी देखिए मीनिंग देगा, उसी तरह यहाँ पर भी मीनिंग्स है, उसी तरह यहाँ पर क्या दिया है पर्याय पदा, मतलब यहाँ पर भी मीनिंग्स है, यहाँ पर भी नाना अर्थालु मोर मीनिंग्स है, यहाँ पर भी नाना अर्थालु दिया है। एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स मार्क्स आपको सिर्फ मीनिंग से मिलेंगे। तो इंपॉर्टेंट मीनिंग्स अच्छी तरह आपको याद करना है। मैं आपको समझाऊंगा अलग अलग करके, ऑब्जेक्टिव भी आपके लिए अपलोड करूंगा। अभी तो जस्ट स्टार्टिंग है, अभी जैसा डेट आते हैं मैं आपके लिए अपलोड करूंगा, लेकिन आप साथ ही साथ प्रैक्टिस भी कीजिए। उसके बाद यहाँ पे व्युत्पत्ति का दाशरथिनी कुमारुడు, मतलब इसका एक और मीनिंग वाला वर्ड लिखना है। दाशरथिनी कुमारुడు मतलब भूपालुడు, ये लिख सकते हैं। ये प्रकृति विकृति भी एक आएगा, गारवము का गौरवము, ये विकृति एक आएगा, मतलब यहाँ पे टेन। तो ये जो टेन रहेंगे ये आपके रीडर के लेसन से रहेंगे, ये सारे मीनिंग्स रहेंगे, मीनिंग्स या अपोजिट वर्ड्स कुछ भी जो भी रहेगा यहाँ पर रहेंगे। अब ये जो टेन आएंगे, ये टेन आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच रहेंगे, टेंसेस रहेंगे, और उसी तरह प्रीपोजिशन रहेगा, उसी तरह प्लस लगा के संदुलु रहेगा। अब ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इस तरह ब्रैकेट में देगा, तो ये अंडरलाइन करे हुए वर्ड्स को भाषा भागम का मतलब पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखना है। टेन मार्क्स यहाँ से आप आसानी से ला सकते हो, थोड़ा अगर मेहनत करेंगे तो। पार्ट्स ऑफ स्पीच, यहाँ पे राधा मतलब नाउन होता है, नामवाचक भी ये टिक करना। यहाँ पे क्या दिया है, गीता की ये को एक कौन से टेंस है, प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टेंस है, फ्यूचर। गृहिणी अడుగుజాడలో పురుషుడు నడుస్తున్నాడు, मतलब गृहिणी घर वाले के नक्शा कदम पर आदमी चल रहा है, माने प्रेजेंट टेंस, तो वर्तमान कालम इस तरह आएगा। ये क्या होगा, क्रिया, इसके अंदर वर्ब कौन सा है, ये उंडाली, संतानम एला उंडाली, ये वर्ब होगा। उसी तरह और क्या देगा यहाँ पे, ये भी वर्ब, देखिए वर्ब, ये वर्ब है, ये वर्ब है, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है, माने तीन यहाँ पर आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच से पूछ रहा है। ये संश्लिष्ट वाक्यम ये एक आएगा आपको, मतलब सिंपल सेंटेंस से मिक्स बनाना है, मिक्सड से आपको सिंपल बनाना है, ये एक पूछेगा, एक मार्क्स का रहेगा। तो यहाँ पर पहचानना आसान होगा। अगर नाम दो बार है तो मिक्सड सेंटेंस है, नाम एक बार है तो उसको मिक्सड में बनाना है। इसका ट्रिक मैं आपके लिए अपलोड करूंगा, अभी ये पेपर का पैटर्न है। यहाँ पर प्रीपोजिशन है, దారిలో ఒంటరిగా నడవకు, रास्ते में अकेले मत चलो, ये इजी रहेगा। तो ये भी कम्प्लीटली मैं आपके लिए अपलोड करूँगा। इसका प्लस लगा के लिखना है। सर्वेश्वर, सर्वेश्वर, सर्वा प्लस ईश्वर आप लिख सकते हैं, सर्वा प्लस ईश्वर, इसको मिलाकर लिखना है। देवालयालु मिलाकर आपको लिखना है। ये समासम पेరు, दशावतारालु द्विगु समासम होगा। उसी तरह తల్లిదండ్రుల విగ్రహ వాక్యం, తల్లి మరియు తండ్రి आप लिख सकते हैं। తల్లి దండులు, తల్లి మరియు దండులు बोलकर आप लोग लिख सकते हैं, తండ్రిను తండ్రిను, इस तरह आप लिख सकते हैं। तो ये पैटर्न आपके लिए SA1 में आएगा और एनुअल में भी यही पैटर्न रहेगा और एनुअल के लिए भी यही आपको पैटर्न पढ़ना है। तो मतलब आपको जनरल टॉपिक्स के 20 मार्क्स आप आराम से ला सकते हो और क्वेश्चन आंसर्स के 32 मार्क्स, एक और पोस्टर लेटर का ये, ये पूरे अगर आप मिलाएंगे तो 80 मार्क्स यहाँ पर, अ, 60 मार्क्स यहाँ पर हो रहे हैं। ये 60 मार्क्स आपको यहाँ पर आएंगे और 20 मार्क्स आपको ऑब्जेक्टिव पार्ट बी से आएंगे, ग्रामर करना है। तो इसके लिए मैं अपलोड करूँगा, तब तक के लिए ये वीडियो देखिए। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स।